नमस्कार, मेरा नाम शालिनी सालेचा है और मैं एक बार फिर से आपके सामने एक नए टॉपिक के साथ आई हूँ, एक नए सब्जेक्ट के साथ आई हूँ कि हमें कौन सा रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। मेरे पास बहुत सारी क्वेरीज आती हैं जिसके अंदर लोग कंफ्यूज रहते हैं, पूछते हैं कि हमें कौन सा रुद्राक्ष धारण करना चाहिए, कौन सा मुखी रुद्राक्ष हमें धारण करना चाहिए जिससे कि हमारी ग्रोथ हो, जिससे हमारा करियर जो है वो अच्छा रहे, जिससे हमारे जो पर्सनल प्रॉब्लम्स है वो हटे, हम ऐसा कौन सा रुद्राक्ष धारण करें हमारी कुंडली के अकॉर्डिंग। तो ये भी राज जो है, ये ये एक रहस्य जो है ये आपकी कुंडली के अंदर ही छुपा हुआ है कि आपको कौन सा मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। तो हम कुंडली के अंदर कई लोग बोलते हैं चंद्र राशि से देखें तो उससे आप डिसाइड करें कि आपको कौन सा मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। लेकिन मैं आपको एक नए तरीके से बताती हूँ कि आप खुद देख सकते हैं कि आपको कौन सा रुद्राक्ष धारण करना चाहिए, कौन सा मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। सबसे पहले तो मैं ये बोलूँगी कि आप नेपाली रुद्राक्ष धारण करें। जो भी रुद्राक्ष आप लेते हैं वो सर्टिफाइड नेपाली रुद्राक्ष लें, नॉर्मल रुद्राक्ष नहीं लें, क्योंकि उससे कोई रिजल्ट नहीं आएगा। वो लकड़ी होती है नॉर्मल और उससे आपको कोई रिजल्ट या कोई बेनिफिट नहीं होगा। तो अगर आप ये बोलेंगे कि हमने इस ये मुखी रुद्राक्ष धारण किया और हमें रिजल्ट नहीं आया तो वो आप पे डिपेंड करता है। लेकिन आपको नेपाली रुद्राक्ष, सर्टिफाइड रुद्राक्ष लेना है, जो कि अगर आप चाहें तो आप मुझसे भी मंगवा सकते हैं सर्टिफाइड नेपाली रुद्राक्ष। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कौन सा मुखी रुद्राक्ष हम पहने, कौन सा मुखी रुद्राक्ष हमारे लिए अच्छा रहेगा, हमारी ग्रोथ के लिए अच्छा रहेगा, हमारे पर्सनल रिलेशंस के लिए अच्छा रहेगा, ओवरऑल हमारी कुंडली के अंदर सबसे अच्छा कौन सा रुद्राक्ष रहेगा। तो जब हम कुंडली देखते हैं तो कुंडली के अंदर जैसे मैंने रिसर्च की है तो उसके अंदर मैंने ये देखा है कि जो आपका कुंडली के अंदर जो ग्रह आपका सबसे ज़्यादा डिग्री का है, जिसको हम आत्मकारक ग्रह बोलते हैं, ध्यान से सुनिए, जिसको हम आत्मकारक ग्रह बोलते हैं, जिसको आत्मकारक ग्रह बोला जाता है, वो आत्मकारक ग्रह जो होता है वो वो होता है कुंडली के अंदर जिसकी डिग्री सबसे ज़्यादा होती है कुंडली के अंदर, जिसकी डिग्री, जिस ग्रह की डिग्री सबसे ज़्यादा आपकी कुंडली के अंदर होंगी उस ग्रह का आप रुद्राक्ष पहनेंगे, वो मुखी रुद्राक्ष आप पहनेंगे। मान लीजिए आपकी कुंडली है, जो कुंडली देखी जाती है डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस से जो आपकी कुंडली निकल के आती है, उसके अंदर लग्न कुंडली के अंदर हम देखेंगे कि हमारा कौन से ग्रह की सबसे ज़्यादा डिग्रीज है, उस ग्रह का हम वो मुखी रुद्राक्ष धारण करेंगे तो हमारी ओवरऑल प्रॉब्लम्स जो हैं वो सबसाइड होंगी। हमारी ओवरऑल जो जितनी भी प्रॉब्लम, पर्सनल प्रॉब्लम हो गई, करियर रिलेटेड प्रॉब्लम हो गई, ग्रोथ हो गई, कोई भी प्रॉब्लम अगर आपकी आती है तो वो सारी प्रॉब्लम का हल जो है वो इसी से होगा। सब प्रॉब्लम की एक ही सॉल्यूशन है कि आप वो आत्मकारक ग्रह का मुखी रुद्राक्ष धारण करें। जैसे कि हम बोलते हैं कि अगर आपकी कुंडली के अंदर सूर्य की डिग्री सबसे ज़्यादा है, सूर्य देव की डिग्री, सूर्य ग्रह की डिग्री आपकी सबसे ज़्यादा है आपकी कुंडली के अंदर, तो आप एक मुखी रुद्राक्ष धारण करेंगे। अगर आपकी कुंडली के अंदर चंद्रमा की डिग्री सबसे ज़्यादा है और वो आत्मकारक ग्रह बनता है तो आप दो मुखी रुद्राक्ष धारण करेंगे। अगर आपकी मंगल की डिग्री सबसे ज़्यादा है तो आप तीन मुखी रुद्राक्ष धारण करेंगे। अगर आपकी बुध की डिग्रीज कुंडली के अंदर, लग्न कुंडली के अंदर सबसे ज़्यादा है, वो आत्मकारक ग्रह माना जाता है, तो आप चार मुखी रुद्राक्ष धारण करेंगे। अगर आपकी गुरु यानी कि बृहस्पति की डिग्री सबसे ज़्यादा है कुंडली के अंदर और वो आत्मकारक ग्रह है तो आप पांच मुखी रुद्राक्ष धारण करेंगे। अगर आपकी कुंडली के अंदर शुक्र की डिग्री, शुक्र ग्रह की डिग्री सबसे ज़्यादा है तो आप छह मुखी रुद्राक्ष धारण करेंगे। अगर आपकी कुंडली के अंदर, लग्न कुंडली के अंदर आत्मकारक ग्रह शनि देव हैं तो आप सात मुखी रुद्राक्ष धारण करेंगे। अगर देखा जाए तो राहु और केतु की जो डिग्रीज होती हैं वो डिग्रीज हम इतना नहीं लेते हैं, हम सिर्फ सात ग्रहों की डिग्रीज लेते हैं। राहु और केतु के लिए आठ, राहु के लिए आठ मुखी रुद्राक्ष होता है और केतु के लिए नौ मुखी रुद्राक्ष होता है। लेकिन अभी तक आपको ये पता लग गया कि अगर आपकी कुंडली के अंदर कोई भी ग्रह है जिसके सबसे ज़्यादा डिग्रीज है तो वो मुखी रुद्राक्ष आप धारण करेंगे। तो मैं आपको ये हंड्रेड परसेंट गारंटी देती हूँ कि आपको बिल्कुल पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलेंगे, आपको नेगेटिव रिजल्ट्स मिल ही नहीं सकते और आपको ओवरऑल ग्रोथ होगी, आपकी फाइनेंशियल ग्रोथ मान ले, पर्सनल ग्रोथ मान ले, कोई भी प्रॉब्लम अगर आपकी लाइफ के अंदर आ रही है तो वो प्रॉब्लम सबसाइड होगी। तो ये चीज़ हम ध्यान में रख के हम इन ग्रहों के अकॉर्डिंग वो मुखी रुद्राक्ष धारण करेंगे तो हमारे लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो ये एक नौ चीज़ मैंने आपको बताई है, नॉर्मल चीज़ बताई है, नॉर्मल चीज़ तो है, लेकिन ये बहुत बड़ा टॉपिक है, इसके पीछे बहुत बड़ा लॉजिकल रीज़न है, क्योंकि हम लॉजिक से ही कुंडली देखते हैं। लॉजिकल रीजनिंग होती है कुंडली के अंदर भी कि किस तरीके से कौन से ग्रह किस चीज़ को प्रभावित करते हैं। तो उस बेसिस पे मैं आपको ये बता रही हूँ कि आपको कौन सा मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं तो आप मुझे इनबॉक्स कर सकते हैं, मुझे मेल कर सकते हैं। Shalini Salecha six at the rate Gmail dot com के ऊपर मुझसे क्वेरीज कर सकते हैं या मुझे इनबॉक्स कर सकते हैं, कोई भी कमेंट सेक्शन के अंदर कुछ भी पूछ सकते हैं। तो thank you so much for watching this channel, thanks a lot. Please like करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much. फिर एक बार मैं अगेन एक नए टॉपिक के साथ आऊँगी बाद में। अब तक के लिए thank you so much, thanks a lot.